सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन, मनुष्य में लिंग का निर्धारण कैसे होता है, कैसे पता चलता है कि लड़का होगा या लड़की होगी, या इसके लिए जिम्मेदार कौन है, पुरुष है या फिर महिला है। तो आज इस हम पॉइंट पे बात करेंगे और आज जानेंगे कि कौन जिम्मेदार है। समाज में बहुत सारी भ्रांतियां हैं, भ्रांतियां मतलब डाउट्स या भ्रम है कि स्त्री या महिला ही जिम्मेदार है कि लड़की बार बार लड़की हो रही है तो बोले कि तुम्हारी वजह से हो रहा है, या बार बार लड़का हो रहा है तो बोले कि तुम्हारी वजह से हो रहा है। जो कि इस पॉइंट से हम समझ जाएंगे कि इसका जिम्मेदार कौन है और क्यों ऐसा होता है, क्यों लड़का पैदा होता है और कैसे पता चलेगा कि लड़की पैदा हो, होगी या होती है। तो आज देखते हैं ये पॉइंट, मनुष्य में लिंग निर्धारण यानी सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन। कहता है कि मनुष्य के प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में 23 जोड़ा अर्थात 46 गुणसूत्र होते हैं। यदि हम इसको कोशिका मान लेते हैं, मान लीजिए, तो इसमें 23 जोड़ा या फिर 46 गुणसूत्र होगा। 23 जोड़ा या फिर कह सकते हैं अगला पॉइंट देखेंगे। अगला पॉइंट हमारा है, आज हम जानेंगे कि मनुष्य में लिंग निर्धारण सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन कैसे होता है, कैसे जानते हैं कि लड़का होगा या फिर लड़की होगी। आपने देखा होगा हमारे समाज में या हर जगह स्त्री को या महिला को दोषी माना जाता है। बार बार लड़की हो रही है तो बोला जाता है तुम्हारी वजह से लड़की हो रही है, या बार बार लड़का हो रहा है तो बोला जाता है कि तुम्हारे वजह से लड़का हो रहा है। तो इस विषय पे हम आज बात करेंगे और जानेंगे कि क्या रीजन है या कैसे लड़का पैदा होता है या कैसे लड़की पैदा होती है, उनका निर्धारण कैसे होता है, लिंग कैसे बनता है और पेट में पलने वाला बच्चा कैसे जानेंगे कि उसका जिम्मेदार कौन है, पिता है या फिर माता है, बच्चे लड़का है या लड़की है, इनके विषय में आज हम देखेंगे। तो आज का बहुत पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार आप समझ लेंगे तो मैं कहता हूं कि आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। तो देखते हैं, बोला है कि मनुष्य में लिंग निर्धारण सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन कैसे होता है। तो कह रहा है कि मनुष्य के प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में 23 जोड़ा अर्थात 46 गुणसूत्र होते हैं, जिनमें 22 जोड़े अर्थात 44 गुणसूत्र पुरुष तथा स्त्रियों में समान समान प्रवृत्ति के होते हैं। यदि मान लीजिए मनुष्य का जो शुक्राणु है एक कोशिका है और उस कोशिका में 23 गुणसूत्र हैं, या फिर स्त्री के पुरुष की बात करें शुक्राणु में या फिर स्त्री के अंडाणु में 23 23 गुणसूत्र होते हैं, 23 जोड़ा, जोड़ा मतलब 46 46 गुणसूत्र होते हैं। उसमें से 22 गुणसूत्र जो है बराबर यानी कि एक समान रहते हैं और उनकी जो एक समान प्रकृति के होते हैं। और वो क्या बताता है, जो संतति में रंग, लंबाई तथा शारीरिक बनावट के लिए उत्तरदायी होते हैं। यदि मान लीजिए 23 जोड़ा है जिस यानी 46, जिसमें से 22 जोड़ा है यानी 44 जो है समान गुणसूत्र हैं। और ये बता रहे हैं इनके लंबाई, शरीर में बनावट, रंग, ये स्त्री और पुरुष में के कोशिकाओं में यानी अंडाणु के कोशिका में और शुक्राणु के कोशिका में बराबर होते हैं। यहां तक समझ गए। तेईसवां जो जोड़ा होता है अर्थात दो गुणसूत्र, तेईसवां जो जोड़ा होता है भिन्न प्रवृत्ति का होता है। तेईसवां जो जोड़ा होगा पुरुष और स्त्री में भिन्न परिवर्त भिन्न प्रकृति का होगा। ये यही जो है ये लिंग गुणसूत्र होते हैं। यही जो होता है तेईसवां जो है वो लिंग गुणसूत्र होता है। 22 जोड़े जो हैं समान रहते हैं, उसमें रंग रूप, आपके शारीरिक बनावट सब उसमें निहित रहता है यानी सम्मिलित रहता है। और तेईसवां जो गुणसूत्र होगा वो लिंग गुणसूत्र होगा, उसी से डिसाइड होगा कि लड़का होगा या फिर लड़की होगी, या वो तेईसवां गुणसूत्र मान लीजिए कि लड़का या लड़की के लिंग का निर्धारण करता है। तो देखते हैं जो एक्स या वाई के रूप में पहचाने जाते हैं। मान लीजिए जो एक्स या वाई के रूप में पहचाने जाते हैं। अब देखते हैं स्त्री में दो, स्त्री में दो यानी एक्स एक्स, देखिए गुणसूत्र होते हैं, जबकि पुरुष में एक एक्स तथा एक वाई होता है। पुरुष में क्या होता है, एक एक्स तथा वाई होता है। ये गुणसूत्र मान लेते हैं कि स्त्री में एक्स एक्स तो पुरुष में एक्स तथा वाई होता है।
अब चलते हैं, लिंग निर्धारण कैसे होगा कि वो लड़का होगा या लड़की होगी। ये गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र है, इसी से हम लोग समझेंगे। तो कह रहा है कि यदि वाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु का अंडाणु के साथ निषेचन होता है तब युग्मनज यानी जाइगोट एक्स वाई प्रवृत्ति का होगा और शिशु लड़का होगा। यानी स्त्री के एक्स एक्स हैं और पुरुष के एक्स वाई हैं, तो ये वाई वाला स्त्री के एक्स के साथ मिलेगा यानी एक्स वाई बनेगा, तो क्या होगा, वो लड़का पैदा होगा, वो लड़का पैदा होगा। यहां तक समझ गए। अगला आगे देखते हैं, आगे और क्लियर करता हूं कि यदि एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु के साथ निषेचन होता है तब युग्मनज यानी कि जाइगोट एक्स एक्स बनेगा और शिशु लड़की होगी। यह भी जैसे कि मैं बताया था कि स्त्री का एक्स एक्स और पुरुष का एक्स वाई होता है, यदि ये वाई वाला एक्स के साथ मिलता है तो आपका लड़का होगा यानी एक्स वाई होगा। यदि ये एक्स वाला इस एक्स के साथ मिलता है तो एक्स एक्स होगा और एक्स एक्स क्या होगा, एक्स एक्स की प्रवृत्ति प्रकृति होगी, तब शिशु क्या होगा, लड़की होगी। इसको हम पहले यहां से समझ लेते हैं। यदि मान लो एक्स वाई ये पुरुष का शुक्राणु है, हाँ ये शुक्राणु है, और एक्स एक्स जो है मान लीजिए अंडाणु है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं कि ये पुरुष हो गया और ये स्त्री हो गई। अब कह रहे हैं कि यदि ये वाई स्त्री के अंडाणु के साथ निषेचन किया, शुक्राणु किसके साथ निषेचन किया, अंडाणु के साथ निषेचन किया। यदि ये वाई यदि ये वाई एक्स के साथ निषेचन करता है तो ये जो बनेगा एक्स वाई बनेगा और ये क्या होगा, लड़का होगा। ये क्या होगा, लड़का होगा। और यदि ये एक्स इस एक्स के साथ निषेचन करता है तो ये एक्स एक्स बनेगा और ये क्या होगा, लड़की होगी। ये लड़क यानी वाई जो है यदि एक्स के साथ निषेचन करता है तो लड़का होगा, एक्स वाई होगा, एक्स वाई होगा।
और जो ये एक्स इसके साथ निषेचन करता है तो ये एक्स एक्स होगा और वो लड़की होगी। अब आप देखेंगे कि एक्स यहां पे कौन जिम्मेदार दिख रहा है, किस किसके वजह से लड़, दो, ये लड़, स्त्री में तो दोनों एक्स एक्स हैं, जबकि पुरुष में एक्स और वाई है। तो वाई जो जिम्मेदार है, वाई यदि एक्स के साथ संलयन करेगा, निषेचन करेगा तो एक्स वाई होगा और लड़का होगा। एक्स करेगा तो एक्स ये किसी में किसी के साथ भी करेगा। आप यहाँ पे ध्यान देंगे तब समझ में आएगा। ये मैं फिर से यहाँ पे फिगर बनाता हूं, एक्स वाई एक्स एक्स, ये इसके साथ या इसके साथ, ये इसके साथ या इसके साथ, समझिए। यानी कह रहा है कि यदि वाई एक्स के साथ निषेचन किया तो एक्स वाई, ये ये आया तो एक्स वाई, और फिर इसके साथ भी किया तो ये एक्स वाई, ये कि ये इसके लिए है। और यदि ये किया तो एक्स एक्स, और ये भी इसके साथ किया तो एक्स एक्स। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि वाई जो बता रहा है, वाई जो जिम्मेदार है लड़का के लिए और एक्स जो जिम्मेदार है लड़की के लिए। तो एक्स के लिए तो वही आप देख रहे हैं कि वाई के संलयन होने के बाद ही लड़का हो रहा है, और वाई किसमें है? पुरुष में है। वाई किसमें है? पुरुष में है। तो लड़का न होने का रीजन पुरुष है, ना कि स्त्री है। लड़का ना होने का रीजन पुरुष है, ना कि स्त्री है, क्योंकि लड़के पुरुष का वाई स्त्री के एक्स के साथ संलयन नहीं कर रहा है, निषेचन नहीं कर रहा है, एक्स ही कर रहा है, बार बार एक्स ही कर रहा है निषेचन, बार बार एक्स ही कर रहा है, बार बार एक्स ही कर रहा है, तो ये लड़की हो जा रही है। यदि एक्स वाई कर देगा तब ये लड़का होगा। तो इस तरीके से क्या प्रूफ हो रहा है कि पुरुष जो है जिम्मेदार है लड़का होने के, यानी लड़का नहीं हो रहा है किसी जोड़े को या किसी आ, कफल को या फिर पति पत्नी का, बार बार लड़की ही हो रही है, तो इसका जिम्मेदार कौन है? पुरुष है, स्त्री नहीं है। स्त्री का तो एक्स एक्स है, लेकिन पुरुष का एक्स और वाई है, जो कि वाई जो है निषेचन नहीं कर रहा है स्त्री के एक्स में, किसी भी एक्स एक्स के साथ में, जिसके वजह से बार बार लड़की हो रही है। जिस दिन वाई करेगा लड़का हो जाएगा। जैसे आपने देखा होगा एक उदाहरण के तौर पे, किसी का एक लड़का होता है, किसी का एक लड़का होता है और किसी की एक लड़की होती है। आपने देखा होगा, यदि पहला लड़का है, इस बार फिर समझिए, पहला यदि लड़की है तो पुरुष का एक्स जो है स्त्री के एक्स के साथ संलयन हुआ है, निषेचित हुआ है। दूसरा लड़का हो गया तो पुरुष के शुक्राणु का वाई जो है स्त्री के एक्स के साथ संलयन हुआ है, या फिर कह सकते हैं निषेचन हुआ है, तो वो लड़की हुई है। तो इस तरीके से क्या प्रूफ हो रहा है कि जो है लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी जो है वाई गुणसूत्र है, केवल केवल पुरुषों में ही पाए जाते हैं, इसलिए पुत्र पैदा न होने पर स्त्रियों को दोष ठहराना अवैज्ञानिक है। यानी यदि यहाँ पे ये कह रहा है कि लड़का पैदा होने का जो गुणसूत्र है और वो केवल सिर्फ वाई है और वाई सिर्फ पुरुषों में पाया जाता है, इसलिए लड़का पुत्र पैदा ना होने पर स्त्रियों को दोष ठहराना सरासर गलत है, अवैज्ञानिक है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आज से आप समझ गए कि लड़, यदि लड़की पैदा हो रही है बार बार उसका जिम्मेदार पुरुष है, लड़का पैदा हो रहा है बार बार उसका भी जिम्मेदार पुरुष ही है, स्त्री इसमें जिम्मेदार नहीं है। या फिर कह सकते हैं कि लड़का पैदा नहीं हो रहा है, बार बार लड़की पैदा हो रही है, तो इसका जिम्मेदार सिर्फ पुरुष ही है, स्त्री का उसमें कोई दोष नहीं है। समाज में इसको जानने की जरूरत है और आप आज यदि समझ गए हैं तो आप हमेशा याद रखेंगे। उसके बाद सरकार ने सरकार ने या फिर अगला हमारा जो पॉइंट है परिवार कल्याण कार्यक्रम, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम। जनसंख्या बढ़ने का मैंने बताया, मादक द्रव्य का बताया मैंने, और लिंग निर्धारण का बताया। इसके बाद सरकार ने एक कार्यक्रम चलाया कि भाई जनसंख्या को भी कंट्रोल करना है, मादक द्रव्यों को भी, या जननी यानी माता को भी सुरक्षा रखना है, बच्चे को भी सुरक्षित रखना है, या शिक्षा चिकित्सा या बहुत सारी सुविधाएं देनी है। तो इसके लिए एक कार्यक्रम चलाया है परिवार कल्याण कार्यक्रम। उसमें देखते हैं क्या कह रहा है कि परिवार कल्याण कार्यक्रम के अंतर्गत एक परिवार में दो बच्चे की संकल्पना की गई है। यानी कह रहा है कि दो बच्चे ही अच्छे, दो बच्चे अच्छे, आपने देखा होगा दो बच्चे ही अच्छे, दो बच्चों का आप लालन पालन यदि ठीक ठाक कमाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो आप दो बच्चों का लालन पालन, शिक्षा चिकित्सा सुविधाएं करा सकते हैं। हम दो हमारे दो का प्रचलित नारा आपने हर जगह देखा होगा, हम दो हमारे दो, यानी कि हमारे दो ही बच्चे हों, उससे ज़्यादा ना हो।
दो बच्चों के बीच कम से कम तीन वर्षों का अंतर, दोनों बच्चों के बीच कितने दिन का अंतर होना चाहिए? तीन वर्षों का अंतर होना चाहिए। यदि तीन वर्ष का अंतर नहीं होगा तो क्या होगा ये समझिए। मान लीजिए कोई लड़का एक साल का है तो उसको पता नहीं रहता है कि आग, पानी या फिर उसको सेंस नहीं रहते हैं, और तब तक आपने दूसरा बच्चा पैदा कर दिया तो उसका भी तो सेंस नहीं रहेगा, तो दोनों का आप दिक्कतें होंगी। बड़ा वाला बच्चा बार बार रोएगा, छोटा वाला भी रोएगा, तो आप उसको संभाल नहीं पाएंगे। जब बच्चा थोड़ा तीन साल या चार साल का हो जाए पहला बच्चा, तब दूसरा बच्चा आप करें तो पहला बच्चा को पता रहेगा कि भाई आग, पानी या फिर खाना कैसे खाने हैं, ये सब चीज़ें जब जानकारी रहेगी that time, तभी सरकार कहती है कि दो बच्चों के बीच कम से कम तीन वर्षों का अंतर हो। उसके बाद एक मिस मिशन इंद्रधनुष सरकार ने चलाया है, मिशन इंद्रधनुष। इसमें क्या बोलता है कि इसका उद्देश्य जो है बच्चों, सभी बच्चों का टीकाकरण, चाहे पोलियो हो, काली खांसी हो, टिटनेस हो, तपेदिक हो, खसरा हो, हेपेटाइटिस बी हो, सबको टीकाकरण कराना ही कराना है। आपने देखा होगा जैसे ही पोलियो ड्रॉप पिलाया जाता है या फिर जैसे ही बच्चा पैदा होता है उसको टीकाकरण किया जाता है, क्योंकि हमारे जैसे ही बच्चा पैदा होगा, बाहर निकलेगा, उसके इस वातावरण में, इस इन्वायरमेंट में उसके बहुत सारे रोग हैं, हवा में ऐसे कीटाणु जीवाणु घूम रहे हैं, विषाणु घूम रहे हैं कि उसके शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं या कोई रोग हो सकता है। उसके लिए टीकाकरण कराने का उद्देश्य है और उसको बोलते हैं मिश्र मिशन इंद्रधनुष। कह रहा है कि इसका उद्देश्य भारत के सभी बच्चों का टीकाकरण करना, इंद्रधनुष के सात रंगों को प्रदर्शित करने वाला मिशन है यह। तो इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे रोग भी जो टीकाकरण होता है वो सात रोगों के लिए होता है। देखते हैं कैसा, जैसे इंद्रधनुष मुख्य रूप से सात रोगों के लिए है, डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, तपेदिक, खसरा तथा हेपेटाइटिस बी। ये सात रोग हैं, इन सातों का टीकाकरण कराना आवश्यक है। बीमारियों के टीके बच्चों को लगाकर इन बीमारियों से सुरक्षित रखना ही एक कह सकते हैं कि मिशन इंद्रधनुष है। क्वेश्चन आएगा, मिशन इंद्रधनुष में कितने रोगों के लिए टीकाकरण किया जाता है? तो आपके आएंगे सात, आठ, नौ, दस, तो आपके आंसर होंगे सात।
जननी सुरक्षा योजना, ये जननी सुरक्षा योजना इसी चैप्टर के अंतर्गत है। इसमें कह रहा है कि गरीब गर्भवती महिलाओं को संस्थागत अगला है, अगला देखते हैं। अगला बोलता है जननी सुरक्षा योजना। जननी सुरक्षा योजना क्या है देखते हैं। गरीब गर्भवती महिलाओं को संस्थागत प्रसूति कराने के लिए आर्थिक सहायता। आपने देखा होगा आपके आसपास सरकारी अस्पताल में जब डिलीवरी होता है यानी बच्चा पैदा होता है तो सरकार के तरफ से उन्हें कुछ गरीब व्यक्तियों को, गरीब गर्भवती महिलाओं को कुछ आर्थिक सहायता दिया जाता है, कुछ पैसे पाँच हज़ार, दस हज़ार या जो भी सरकार ने निहित किया है, जो भी सरकार ने आ, उसको डिसाइड किया है, निर्णय किया है कि इतने पैसे दिए जाएंगे लड़का होने पे या लड़की होने पे, वो इसलिए दिया जाता है कि वो उस बच्चे का देखभाल करें, गरीब निर्धन गर्भवती महिला के लिए। ये है जननी सुरक्षा योजना सरकारी अस्पताल में इसके अंतर्गत आता है। उसके बाद आता है राष्ट्रीय एम्बुलेंस सेवा। यदि कोई गर्भवती महिला है या फिर कुछ ये, अभी ये सेवा सबके लिए है, लेकिन मुख्य रूप से सरकार ने राष्ट्रीय एम्बुलेंस सेवा गर्भवती महिलाओं के लिए या फिर माताओं के लिए जो कि एकदम से गरीब हैं उनके लिए किया है। तो राष्ट्रीय एम्बुलेंस सेवा बोलता है कि दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों में गर्भवती महिलाओं तथा नवजात शिशुओं को चौबीसों घंटे निःशुल्क सुविधा उपलब्ध कराने का काम राष्ट्रीय एम्बुलेंस सेवा के अंतर्गत होता है। आप फोन करेंगे 108 पे आ जाएगी एम्बुलेंस, आप फोन करेंगे 102 पे आ जाएगी आपके एम्बुलेंस। ठीक है, अब देखते हैं एम्बुलेंस सेवा प्राप्त करने के लिए फोन पर 108 प्रादेशिक सेवा या फिर 102 नेशनल सेवा डायल करना होता है। आपने देखा होगा एक्सीडेंट भी होते हैं तो हम 108 डायल करेंगे आपका आ जाएगा, 102 डायल करेंगे आपकी एम्बुलेंस आ जाएगी। यदि निर्धन है आप, ऐसे दूरस्थ क्षेत्र में कोई महिला है, गर्भवती है, तो that time उसके लिए एम्बुलेंस की सेवाएं राष्ट्रीय एम्बुलेंस सेवाएं सेवाओं के अंतर्गत दिया गया है। और वो एक सौ आठ लगाएंगे तो प्रादेशिक सेवा, आपने देखा होगा एक एम्बुलेंस चलती है उसके ऊपर एक सौ आठ लिखा है, कोई एम्बुलेंस चलती है उसके ऊपर एक सौ दो लिखा है। वो ये दर्शाता है कि प्रादेशिक सेवा के लिए एक सौ आठ है और नेशनल सेवा के लिए एक सौ दो है।
नेक्स्ट पॉइंट है प्रजनन एवं जनन स्वास्थ्य। अगला हमारा पॉइंट है प्रजनन एवं जनन स्वास्थ्य। ये क्या होता है देखते हैं कि अभी तक हमने बहुत कुछ समझा कि जनसंख्या के वृद्धि के कारण उसके कुप्रभाव, मादक द्रव्य उसके कुप्रभाव, उसके बाद से लिंग निर्धारण कैसे होते हैं, उसके बाद से सरकार ने क्या क्या कार्यक्रम लगाया है। आगे देखते हैं प्रजनन एवं जनन स्वास्थ्य किस तरीके से रहेंगे या क्या होता है। तो स्त्रियों में जनन अवधि 11 से 12 वर्ष से आयु से प्रारंभ होकर के 40 से 45 वर्ष तक होता है। 11 से 12 चालू हुआ और 40 से 45 वर्ष तक का इनका मतलब ये स्त्री जो है बच्चा पैदा कर सकती है। पुरुषों में शुक्राणु उत्पादन की क्षमता स्त्रियों की अपेक्षा अधिक अवधि तक रहती है। पुरुषों में जो शुक्राणु यानी बच्चा पैदा करने की जो क्षमता होती है वो 45 से मान लीजिए 60 या फिर कह सकते हैं 45 से 50 इस तरीके से रहता है, यानी वो शुक्राणु पैदा कर सकते हैं। जबकि स्त्रियों में सामान्यतः देखा जाता है कि 11 से 12 वर्ष में जब उनका मासिक धर्म चालू होता है, एमसी चालू होते हैं, तब से लेकर के वो जब तक एमसी चलता रहता है तब तक वो बच्चे पैदा कर सकती हैं, यानी 40 से 45 साल तक वो बच्चा पैदा कर सकती हैं। अब देखते हैं मासिक चक्र क्या होता है। स्त्रियों के अंडाशयों में एक अंडाशय परिपक्व होता है तथा 28 से 30 दिनों के अंतराल पर किसी एक अंडाशय से एक अंडाणु निकलता है। स्त्रियों में अंडाशय में एक अंडाशय जो है परिपक्व होता है और वो क्या होता है 28 से 30 दिन के बाद वो बाहर की तरफ निकलता है। लेकिन यदि अंडाणु निषेचित नहीं हुआ, निषेचन नहीं होता है, तो इस स्थिति में अंडाणु तथा गर्भाशय की भीतरी दीवारें मोटी होकर रुधिर वाहिकाओं में रुधिर वाहिकाओं सहित टूटने लगती हैं। होता क्या है कि 28 से 30 दिन के बाद, इस एज के बाद, देखिए मान लीजिए 12 के एज के बाद स्त्री में अंडाणु निकलता है और यदि ये निषेचित नहीं हुआ तो कितने दिन में, 28 से 30 दिन के अंदर, तो ये क्या होता है, रुधिर, रुधिर ब्लड खून जहां बन, रुधिर वाहिकाओं के साथ यानी खून के साथ ये बाहर निकलने लगता है, ये बाहर निकलता है, जिसको देखें जिसी को हम आ, मासिक चक्र बोलते हैं, 28 से 30 दिन बाद आता है। यदि वो इस दौरान मतलब कि 28 से 30 दिन के आ, पीरियड में 28 से 30 दिन के पीरियड में यदि वो कंटिन्यू संबंध या संलयन हो जाता है या कोई निषेचन हो जाता है तो पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं। दो महीना, तीन महीना, एक महीना, दो महीना नहीं आया तो आपको पता चल जाता है कि या गर्भवती हो गई हैं, वो स्त्री क्या हो, गर्भवती हो गई हैं। तो यही बोला है, यानी ये रुधिर वाहिकाओं के साथ वो मोटी परत होकर के बाहर निकलते हैं, यदि वो बाहर नहीं निकला मतलब वो आप समझ रहे हैं। तो आ, इस स्थिति में अंडाणु तथा गर्भाशय की भीतरी दीवारें मोटी होकर रुधिर वाहिकाओं के साथ टूटने लगती है, जिससे रक्त का रक्त का स्राव होने लगता है। इसे ही ऋतुस्राव या रजोधर्म या माहवारी कहते हैं। आप देखिए, इसे ही इसे ही ऋतुस्राव, रजोधर्म या माहवारी कहते हैं। अब क्या होता है कि अंडाणु जो है वो निषेचित नहीं हुआ तो रुधिर वाहिकाओं के साथ वो बाहर निकलने लगा, टूट करके रुधिर वाहिकाओं से, यानी ब्लड का जो सर्कुलेशन वहां से टूट करके वो बाहर निकलता है और ब्लड आते हैं, तभी हम बोलते हैं कि मासिक चक्र आ रहा है, या फिर रजोधर्म बोलते हैं, या फिर माहवारी बोलते हैं, या फिर ऋतुस्राव बोलते हैं। ये चल रहा है या चालू हो गया है या आ गया है। इस तरीके से हमारा ये चैप्टर समाप्त हो गया। अगले चैप-, अगले लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि इन दोनों लेक्चर से हमने क्या सीखा, पूरे चैप्टर से हमने क्या सीखा, और ये जानेंगे। इसके अलावा बीस क्वेश्चन कराएंगे हम आ, इस चैप्टर्स के, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, आपके आ सकते हैं। ये जर्नल चीज़ें हैं, आप क्या होता है कि इस पे ध्यान नहीं देंगे और जब ऐसे चैप्टर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आप सोचेंगे तो साइंस का तो है नहीं, पूछ रहा है कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाते हैं। तो ये हमारे जनरल साइंस का ही पार्ट है, चैप्टर नंबर एट में है, जो कि मैं आपको बताया। अब आगे हम देखेंगे कल हमने क्या-क्या सीखा है पूरे दोनों लेक्चर से, और 20 क्वेश्चन कराएंगे, इक्कीसवां क्वेश्चन आपको देंगे, आप करेंगे और हमें बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।